हेलो फ्रेंड्स, मैं सागर, पर्यायवाची शब्द के पार्ट टू वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पे जितने भी पर्यायवाची शब्द पढ़ाए जा रहे हैं, अगर आप उसको अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में मिस नहीं होगा। इस वीडियो में लगभग बारह पर्यायवाची शब्द हैं। बाकी पर्यायवाची के टोटल मैं तीन वीडियो बनाया हूँ। ये दूसरा वीडियो है, इसमें बारह पर्यायवाची शब्द है। बाकी जो तो PART-3 है उसमें भी बारह पर्यायवाची शब्द है, और जो पार्ट फर्स्ट है उसमें नियर अबाउट पंद्रह पर्यायवाची शब्द है। ये लगभग यानी अगर आप चालीस पर्यायवाची शब्दों को पढ़ लेते हैं तो एग्जाम में आपका कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। अगर आपको UPTET, CTET और उत्तर प्रदेश पुलिस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, ताकि मैं आपके हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे सकूं। और अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसे ही कंपटीशन से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो को लेके आता रहता हूं। तो चलते हैं, देर न करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने पंद्रह पर्यायवाची शब्दों को पढ़ लिया था। चलिए इसमें और इसमें हम लोग सोलहवें पर्यायवाची से प्रारंभ करेंगे। तो चलते हैं, देखते हैं सोलहवां पर्यायवाची। तो सोलहवां पर्यायवाची है अंधे का। तो अंधे का पर्यायवाची होता है नेत्रहीन, सूरदास, चक्षुविहीन और अंध। तो इसको आप कैसे याद करेंगे? तो देखिए, पहला है नेत्रहीन। नेत्र माने होता है आंख, हीन माने क्या, जिसके पास आंख ही ना हो। इट मीन्स जो नेत्रों से हीन हो। तो जो भी इंसान नेत्र से हीन होगा तो वो अंधा ही होगा। तो इस प्रकार नेत्रहीन अंधा की पर्यायवाची है। अगला है सूरदास। देखिए, हम लोग जानते हैं कि जो सूरदास जी थे वो थे अंधे। सूरदास जी के पास आंखें नहीं थी। तो सूरदास, तो जब भी सूरदास आएगा तो हम लोग कहेंगे सूरदास जी अंधे थे, उनकी आंखें नहीं थी, और आंखें नहीं थी तो वो अंधे थे। इस प्रकार सूरदास भी अंधे की पर्यायवाची है। <clears throat> अगला है चक्षु विहीन। देखिए, चक्षु का मतलब होता है आंखें, और विहीन मतलब क्या, जो आंखों से विहीन हो। तो जो बंदा आंखों से विहीन है वो अंधा होगा। इस प्रकार चक्षु विहीन भी अंधे की क्या है, पर्यायवाची है। अगला है अंध। तो अंध माने अंधा होता ही है, तो अंधा, तो अंधे में आपको कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार नेत्रहीन, सूरदास, चक्षुविहीन, अंध, ये सारे के सारे क्या है, अंधे की पर्यायवाची हैं। चलिए अगला देखते हैं। अगला है आरंभ। और आरंभ की पर्यायवाची है श्री गणेश, शुरुआत, प्रारंभ, सूत्रपात और उपक्रम। अब इसको आप कैसे याद, तो इसको मैं आपको बहुत ही आसानी से और ट्रिक के साथ याद करवा देता हूँ। तो चलिए देखिए, पहला है, पहला है श्री गणेश। देखिए, इस दुनिया में जब भी हम कोई कार्य प्रारंभ करते हैं तो प्रारंभ करने से पहले हम लोग पूजा करते हैं, और पूजा किसकी करते हैं, भगवान गणेश की पूजा करते हैं। तो श्री गणेश की पूजा करके हम लोग कोई काम को आरंभ करते हैं। ऐसे भी हम लोग बोलते हैं, जब भी हम लोग किसी काम को प्रारंभ करने जाते हैं तो बोलते हैं चलो इस काम का श्री गणेश करते हैं। तो श्री गणेश करते हैं, यानी श्री गणेश क्या होता है, तो इसका मतलब जो श्री गणेश है वो क्या आरंभ की पर्यायवाची है। अगला है शुरुआत। शुरुआत माने क्या, प्रारंभ करना, तो ये भी क्या है, आरंभ की पर्यायवाची। अगला है प्रारंभ का मतलब भी शुरुआत करना, तो ये भी क्या है, आरंभ की पर्यायवाची है। अगला है सूत्रपात। इसको मैं आपको ट्रिक के माध्यम से रटवा देता हूँ।
देखिए, जब भी हम मैथ में, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में कहीं भी जब भी हम कोई सवाल लगाते हैं तो सवाल लगाते हैं तो सवाल हम तभी लगा पाते हैं, सवाल का प्रारंभ हम तभी कर पाते हैं जब हमको उस सवाल का सूत्र मालूम होता है। यानी सूत्र जब मालूम रहेगा तभी उस सवाल को हम लगाना प्रारंभ कर पाएंगे। तो प्रारंभ कर पाएंगे तो आरंभ कर पाएंगे। तो जैसे ही सूत्रपात आएगा, सूत्र जानेंगे तभी प्रारंभ कर पाएंगे। तो इस प्रकार आरंभ के पर्यायवाची होती है सूत्रपात। इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं। तो अगला है उपक्रम। अब इसको कैसे आप याद करेंगे? देखिए, उप का मतलब होता है ऊपर, क्रम माने क्या? क्रम क्रम। जब भी हम अपने लाइफ में ऊपर जाते हैं, उन्नत करते हैं, तो उन्नत तुरंत होती नहीं है, उन्नत क्रम क्रम से होती है। तो क्रम क्रम से होती है। जब हम उप माने क्या, जब ऊपर जाते हैं तो प्रारंभ में क्रम क्रम से हम ऊपर जाते हैं, तो प्रारंभ में जाते हैं क्रम क्रम से ऊपर। तो जैसे उपक्रम आएगा तो हम लोग कहेंगे उन्नत करते हैं, तो प्रारंभ में हम लोग क्रम क्रम से ऊपर जाते हैं। तो इस प्रकार जैसे आप उपक्रम आएगा, आप यहाँ से ऐसे इसको आप याद कर लोगे कि जो उपक्रम है वो आरंभ की पर्यायवाची है। चलते हैं अगला देखते हैं। अगला है आदि। आदि की पर्यायवाची है पहला, प्रथम और आरंभ। अब इसको आप कैसे याद रखेंगे? तो पहले यहाँ पे हमको ये समझना पड़ेगा कि आदि होता क्या है। तो आदि का मतलब होता है प्रथम या शुरुआत होता है। देखिए, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जब हम लोग चाय पीते हैं, चाय पीने का शुरुआत करते हैं, तो आप बताइए जब चाय बनेगा ही नहीं तो पीने की शुरुआत कैसे करते हैं? चाय बनाने के लिए आदि की आवश्यकता होती है। तो जब चाय में आदि पड़ जाता है तो चाय बन जाता है। यानी कि चाय की जब हम पहले शुरुआत करते हैं तो शुरुआत करने से पहले चाय को तो बना होना चाहिए ना, और बनाने के लिए चाय में आदि चाहिए। तो जैसे आदि आएगा, आदि माने क्या, पहले पीने के लिए आदि चाहिए। तो जैसे आदि आएगा, आदि माने क्या, पहले चाहिए, तो पहला। और प्रथम को भी क्या बोलते हैं, पहला बोलते हैं। आरंभिक का मतलब ये होता है क्या, पहला। आरंभिक मतलब शुरुआत करना या प्रारंभ में या प्रथम। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, पहला, प्रथम, आरंभिक, ये क्या है, आदि की पर्यायवाची है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है आकाश। और आकाश की पर्यायवाची होती है नभ, गगन, अंबर, आसमान, अंतरिक्ष, शून्य और अनंत व्योम। इसको आप कैसे याद करेंगे, तो चलिए देखते हैं। देखिए पहला है नभ। देखिए पहले हम समझ लेते हैं कि ये आकाश क्या होता है। तो आकाश का मतलब होता है खाली जगह। इस दुनिया में जहाँ भी खाली जगह होता है उसको हम लोग बोलते हैं आकाश। अब कोई ज़रूरी नहीं कि ये ऊपर वाला ये चीज़ आकाश है, जहाँ भी हमको थोड़ा खाली जगह दिख जाए उसको हम बोलते हैं आकाश। तो पहला देखिए नभ। नभ का मतलब होता है नाभि। अगर हम किसी इंसान के नाभ में जाएं तो नाभ के अगर अंदर जाते हैं तो अंदर क्या होता है, पेट में खाली जगह होता है। तो जैसे नभ आएगा, नभ से आप अब नाभि में जाएंगे, नाभि के अंदर क्या होती है, खाली स्थान होती है, और खाली स्थान होती है तो वो होता है आकाश। तो इस प्रकार नभ क्या है, आकाश की पर्यायवाची, आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। अगला है गगन। अब गगन को आप कैसे याद करेंगे, तो यहाँ पे देखिए जो गगन है, गगन में आ रहा है गन। गन माने होता है बंदूक। अगर आप कहीं बंदूक से गोली चला रहे हैं तो गोली चलाने के लिए आपको स्थान होनी चाहिए, गोली चलाने के लिए ना, तो स्थान होनी चाहिए मतलब रिक्त स्थान होनी चाहिए। तो स्थान होनी चाहिए मतलब जगह होनी चाहिए, और जहाँ खाली जगह होता है वहीं हम बंदूक चला पाएंगे। तो इस प्रकार आप ऐसे याद कर सकते हैं। और खाली जगह होना चाहिए, इसका मतलब वहाँ पे आकाश होना चाहिए। तो जैसे गगन आया, गगन में आप गन निकालेंगे, गन से आप आकाश निकाल लेंगे। तो इसको आप ऐसे याद कर सकते हैं। अगला है अंबर।
अब देखिए, जैसे मान लीजिए आप गन से बंदूक चला रहे हैं, तो आप तो बंदूक चला नहीं रहे हैं, बल्कि बहुत सारे लोग बंदूक चला रहे हैं। तो बंदूक चलाते हैं सब लोग सोचते हैं मेरा नंबर पहला आ जाए, मतलब मैं पहला स्थान पर आ जाऊँ, नंबर वन आ जाऊँ। तो नंबर वन आ जाऊँ तो, तो नंबर वन आ जाऊँ, नंबर से आप निकाल सकते हैं अंबर। गन चला रहे हैं, नंबर वन आ जाए, नंबर वन आ जाए, मतलब नंबर वन का मतलब क्या, पहले स्थान पे आ जाए, तो नंबर से आप कर सकते हैं अंबर। तो इस प्रकार अंबर क्या है, आकाश के पर्यायवाची, आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। अगला है आसमान। तो आसमान में कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है, आसमान माने आप जानते ही हो, ऊपर आकाश होता ही है। अगला है अंतरिक्ष। अब इसको आप कैसे याद रखोगे, तो हम लोग बचपन से अंतरिक्ष का नाम सुने हैं। जब भी हम अंतरिक्ष का नाम लेते हैं तो हमको चंद्रमा, मंगल, ये सारी चीज़ें हम हमारे माइंड में आते हैं। तो अंतरिक्ष का मतलब भी ऊपर आकाश से होता है, तो इसमें कुछ आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, इसको आप ऐसे आसानी से याद कर लेंगे। देखिए अगला है सुन। अब सुन को कैसे याद करेंगे कि ये आकाश की पर्यायवाची है, तो देखिए ये है सुन। अब सुन को अगर आप बहुत ध्यान से देखें तो सुन में क्या होता है, सुन के बीच में बहुत सारे जगह हैं। देखिए ये बहुत सारे जगह हैं, तो जगह है माने खाली जगह है, खाली जगह है मतलब क्या, वो सारे के सारे आकाश हैं। तो जैसे ही सुन आएगा आप सुन के भी समझेंगे कि बहुत सारे स्थान होते हैं, तो वो क्या है, आकाश की पर्यायवाची है। अगला है अनंत। देखिए अनंत का ये चिन्ह होता है, अगर आप मैथ पढ़ते हैं, अगर आप फिजिक्स पढ़ते हैं तो आप जानेंगे कि ये अनंत का चिन्ह होता है। अब देखिए यहाँ भी खाली स्थान, यहाँ भी खाली स्थान, अब खाली खाली स्थान दोनों जगह है, तो ये भी क्या है, आकाश है। अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर आप गन से बंदूक चलाएंगे तो बंदूक अगर आप अनंत में ले जाना चाहते हैं, गोली को अगर आप चाहते हैं कि गोली अनंत में चली जाए, तो इसके लिए बहुत सारे रिक्त स्थान होने चाहिए, और रिक्त स्थान मतलब क्या, आकाश। तो इस प्रकार आप ऐसे याद कर सकते हैं कि जो अनंत है वो आकाश की क्या है, पर्यायवाची है। अगला है व्योम। व्योम मतलब अगर आप व्योम को ध्यान से देखें तो व्योम में व्यायाम की साउंड आ रही है, व्यायाम। अब अगर आप कहीं व्यायाम कर रहे हैं तो व्यायाम करने के लिए रिक्त स्थान होने चाहिए, क्योंकि बिना रिक्त स्थान के आप व्यायाम कर नहीं सकते। जगह होनी चाहिए ना व्यायाम करने के लिए, तो जगह होनी चाहिए, उस जगह को बोलते हैं रिक्त स्थान, और रिक्त स्थान को ही क्या बोलते हैं, आकाश बोलते हैं। तो जैसे ही व्योम आएगा, व्योम से आप निकालोगे व्यायाम करने के लिए स्थान होने चाहिए, स्थान होनी चाहिए माने क्या, जगह होना चाहिए, और जगह होना चाहिए तो वो क्या हो गई, आकाश की पर्यायवाची हो गई। चलिए अगला देखते हैं। तो अगला है आँख की पर्यायवाची। अब आँख की पर्यायवाची को आप कैसे याद करोगे, तो चलते हैं देखते हैं। देखिए जो पहला पर्यायवाची वो है नयन। अब देखिए नयन में आ रहा है नए, नयन, नयन माने क्या, नया नया। अब हमारी जो आंखें हैं वो नई नई चीज़ें देखना ही चाहती हैं। अब ये जो हमारी आंखें हैं वो चाहती है कि हम नई नई चीज़ें देखें। तो यहाँ पे देखिए आ रहा है नया, यहाँ पे नया आ रहा है, नया माने क्या, नया नया कौन देखना चाहता है, तो देखना चाहती है आंखें। तो नयन को आप ऐसे याद रख सकते हैं। अगला है लोचन। अब देखिए हमारी जो आंखें हैं जब अच्छी चीज़ों को देखती है तो उसको लेना भी चाहती है, लोचना चाहती है उसको, तो लोचना चाहती है, तो आप ऐसे आसानी से याद कर पाएंगे कि लोचन जो आँख की पर्यायवाची है। अगला नेत्र, तो नेत्र तो आँख की पर्यायवाची होती है, इसमें आपको कुछ बताने की आवश्यकता है नहीं। अगला देखिए अच्छी।
अच्छी, अब अच्छी क्या होता है? अच्छी माने क्या? आच्छी, आच्छी माने छींकना। जब हम छींकते हैं, देखिए इसमें छा रहा है और छा का मतलब क्या होता है? छींकना। और आच्छी माने आच्छी करके छींकते भी हैं। तो जब भी आक्षी करके छींकते हैं तो हमारी आंखें क्या होती हैं? तुरंत ढक बंद हो जाती हैं। कभी भी जब आपको छींक आए तो आप बहुत ध्यान से देखिए, आपकी आंखें क्या होती हैं? तुरंत बंद हो जाती हैं। तो जब भी अच्छी आएगा तो आप कहेंगे छींकते हैं तो आंखें बंद हो जाती हैं, और आंखें बंद हो जाती हैं तो इस प्रकार आप यहाँ से आसानी से निकाल सकते हैं कि अच्छी की पर्यायवाची क्या होती है। अच्छी क्या होती है? आँख की पर्यायवाची होती है। अगली होती है दृष्टि। अगर आप इस संसार में किसी वस्तु को देखना चाहते हैं तो देखने के लिए आंखें होनी चाहिए ना। दृष्टि माने क्या? किसी अगर वस्तु पे अगर आप दृष्टि डालना चाहते हैं तो दृष्टि डालने के लिए आंख होनी चाहिए। तो इस प्रकार दृष्टि आंख की पर्यायवाची है। अगला है चक्षु। देखिए चक्षु में छा रहा है माने छींकने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको? आंखें बंद करना पड़ेगा। तो इसको आप ऐसे आसानी से याद कर पाएंगे। अगला है विलोचन। तो देखिए विलोचन लोचन से मिल रहा है तो इसको आप आसानी से याद कर लेंगे, बताने की आवश्यकता नहीं है। अगला है दृग। देखिए दृग में अगर आप दृग को बहुत बढ़िया से देखें तो दृग में दाग, दग, दग माने दाग, दाग की साउंड आ रही है। अब दाग अगर किसी के बॉडी में दाग पड़ा हुआ है तो उसको देखने के लिए आँख चाहिए ना, कि बिना आँख का ही पता कर पाएंगे कि उसकी बॉडी में दाग पड़ा है। तो दाग को पत देखने के लिए हमें आँखों की आवश्यकता होती है, यानी कि अगर हम किसी दाग को देखना चाहते हैं तो हमको किसकी आवश्यकता होती है? आँख की। तो इस प्रकार दृग क्या होता है? आँख की पर्यायवाची होता है। अगला है प्रेक्षण। अब प्रेक्षण माने क्या होता है? तो प्रेक्षण का मतलब होता है, है प्रे, प्रे माने प्रेक्षण माने क्षण माने या प्रत्येक क्षण क्या करना, किसी चीज़ को पता लगाना। प्रत्येक क्षण किसी चीज़ की अगर निगरानी करनी है, प्रे माने प्रेच, देखिए प्रेक्षण माने क्या, पर क्षण माने क्या, प्रतिक्षण, हर क्षण। अगर हम किसी वस्तु की निगरानी कर रहे हैं तो निगरानी करने के लिए आँख होनी चाहिए, तभी हम हर वस्तु की निगरानी कर पाएंगे। तो जैसे प्रेक्षण आएगा, आप यहाँ से निकालेंगे हर क्षण निगरानी करने के लिए आँख होनी चाहिए, तो ये प्रेक्षण क्या है, आँख की पर्यायवाची है। <clears throat> चलिए अगला देखते हैं। तो अगला है आंगन। अब आंगन की पर्यायवाची होती है प्रांगण, अगना, बगड़, हाखड़। अब इसको आप कैसे याद करेंगे? तो यहाँ पे आप देखिए, देखिए पहला आ रहा है प्रांगण। देखिए आंगन, अगर हम अंगने में जाते हैं तो प्रांग, प्रांग में देखिए प्रग आ रहा है, प्रग, प्रग माने प्रग, प्रग बढ़ा करके हमको अगने में जाना पड़ेगा ना, कि अगने में हम उड़ के चले जाएंगे, बिल्कुल नहीं। तो जैसे प्रांगण आएगा, प्रांगण में क्या प्रग आ रहा है, प्रग प्रग बढ़ा करके क्या प्रग, प्रांगण, प्रग प्रग बढ़ा के क्या करेंगे हम लोग आंगन में जाएंगे। तो इस प्रकार आप ऐसे याद कर सकते हैं कि प्रांगण आंगन की राजधानी है, आंगन की पर्यायवाची। अगला है अंगना। देखिए अंगना में क्या हमारा जो पैर है, हम प्रग प्रग बढ़ा के जा रहे हैं, पैरों को बढ़ाते हुए जा रहे हैं, तो पैर एक अंग है ना, तो अंग, अंग को बढ़ाते हुए जा रहे हैं कहाँ पर, आंगन में। तो जैसे अंगना आएगा तो अंगने ही को ही बोलते हैं प्रांगण, यानी ये दोनों क्या है, एक दूसरे के पर्यायवाची शब्द हैं। और इसमें आपको कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये आंगन है, ये अंगना है, दोनों एक जैसे हैं, तो आप इसको ऐसे आसानी से समझ सकते हैं।
<clears throat> देखिए अगला है बगड़। बगड़, देखिए आग, अगर कोई लड़का आग माने आग लगा देता है किसी के घर में, किसी घर में, किसी के छपरे में, किसी के कहीं पर अगर आग लगा देता है तो घर वाले क्या, लोग क्या बोलते हैं कि वो बगड़, बिगड़ गया है, बिगड़ गया है। देखिए बगड़ गया है तो वो बिगड़ गया है, और बिगड़ गया है तो सुधारेंगे कैसे? तो उस लड़कों को पकड़ करके, जो भी उस लड़के के मम्मी पापा हैं उस लड़के को पकड़ के अपने कहाँ लेके आएंगे, अग्नि में लेके आएंगे। और अग्नि में लाके क्या करेंगे, उसको हाँक, हाँक माने डांटेंगे, हाँक कर, गाय भैंस को हाँकते हैं ना, तो इसको हाँकेंगे, डांटेंगे, बोलेंगे, तो हाँकेंगे, तो हाँकेंगे, हाँकेंगे से हो जाएगा हाँकड़। तो बगड़ माने बिगड़ गया है, उसको हाँकेंगे, तो ये बगड़ और हाँकड़ क्या है, आंगन की पर्यायवाची। आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं। तो अगला है आम, और आम की पर्यायवाची क्या होती है? आम्र, रसाल, फलराज, पिकबंधु, अमृत फल, मधुर रस, साकार। तो इसको आप कैसे याद करेंगे, तो मैं आपको इसको आसानी से याद करवा देता हूँ। तो देखिए पहला आम की पर्यायवाची होती है आम्र, तो इसमें कुछ बताने की आवश्यकता है नहीं। अगला है रसाल है, तो हम लोग जानते हैं कि आम में क्या होता है, रस होता है, और रसाल माने क्या, आल माने पूरा का पूरा रस होता है। तो हम लोग जानते हैं कि आम में रस होता है, तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं। अगला है फलराज। अब अगर आम में रस है तो जाहिर सी बात है वो फलों का राजा होगा, तो फलराज क्या है, आम का पर्यायवाची। अगला है पिक बंधु। पिक माने होता है क्या, पिक, पिक माने होता है फोटो, बंधु माने क्या, भाई। अब कोई कोई लड़का है तो लड़का क्या कर रहा है, आम को खा रहा है, अब क्या बोला अपने भाई, भाई पिक, मेरा पिक, पिक्चर माने फोटो खींच दो, हमारा पिक खींच दो। तो पिक बंधु माने क्या, जो एक बंधु है जो आम खा रहा है वो कह रहा है हमारा पिक खींच दो। तो पिक बंधु को आप ऐसे आसानी से याद कर सकते हैं कि ये आम की पर्यायवाची है। अगला है अमृत फल। अब अगर वो फलों का राजा है तो जाहिर सी बात है फलों तो, तो जाहिर सी बात है वो अमृत फल होगा, तो अमृत फल भी क्या है, आम की पर्यायवाची। अगला है मधुर रस। अब रस देखिए इसमें भी आ रहा है, आम है तो आम में रस होगा, तो रस आ रहा है, इसका मतलब ये भी क्या है, आम की पर्यायवाची। अगला है साकार। देखिए अगर हम लोग आम खा रहे हैं तो आम खाते हैं तो सोचते हैं कि काफ़ी लोग, हम आम ही नहीं अगर लाइफ में कुछ भी खाते हैं बैठ के तो सोचते हैं कि बहुत सारे लोग साथ साथ बैठ के खाएँ तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे देखिए सा, सा माने क्या, साथी। तो जब हम लोग आम खाते हैं तो आम अकेले नहीं खाते हैं, या किसी बगीचे में अगर आम तोड़ने के लिए जाते हैं तो अकेले तो जाते नहीं हैं, बल्कि दो चार फ्रेंडों को साथ लेके जाते हैं। तो जैसे ही आम आएगा तो अगर तो जैसे ही साकार आएगा, आप साकार में सा निकालोगे, सा हम लोग साथ कहाँ जाते हैं तो बगीचे में आम तोड़ने जाते हैं। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि साकार आम की पर्यायवाची है। चलिए अगला देखते हैं। तो अगला है आनंद। आनंद की पर्यायवाची होती है उल्लास। अब इसको आप कैसे याद रखेंगे, तो देखिए उल्लास में आ रहा है उल्लू, उल्लू आस, उल्लास में आ रहा है उल्लू आस, माने उल्लू पर आस, उल्लू पर आस लगाना। अगर इस दुनिया में कोई इंसान उल्लू आस माने उल्लू पर आस ला के बैठा है तो उसको कभी आनंद मिलेगा क्या? उल्लू उसके लिए क्या करेगा, कुछ करेगा क्या? अगर हम कहते हैं उल्लू हमको बहुत सारा पैसा देगा, बहुत सारा ये देगा, तो कुछ देगा क्या उल्लू? उल्लू हमको लाइफ में कुछ नहीं दे सकता है, और जो भी बंदे उल्लू पे आस ला के बैठे उनको आनंद नहीं मिलेगा।
अगला है प्रसन्नता, तो प्रसन्नता आनंद जैसा ही है, तो इसमें कुछ बताने की आवश्यकता है नहीं आपको। देखिए अगला है सुख, तो सुख भी आनंद होता है। हर्ष, हर्ष भी एक आनंद ही होता है। आमोद, अब आमोद को कैसे आप याद करेंगे? देखिए आमोद में आ रहा है ओद, ओद। अब जैसे मान लीजिए कोई इंसान बढ़िया बढ़िया कपड़ा पहन के बैठा हुआ है, अब उसके बॉडी पे कोई ले जाके ओद, ओद माने क्या? ओद माने गोद। या अगर कोई इंसान कपड़ा पहना है, कपड़ा ओद पहना है, ओद माने क्या? भीगा कपड़ा पहना है, तो क्या उसको आनंद मिलेगा? तो उसको आनंद बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए आ रहा है ओद, आमोद, प्रमोद, विनोद। देखिए तीनों में ओद उतारा है। अगर उसके कपड़े ओद हैं तो उसको आनंद नहीं मिलेगा। तो जैसे अमोद, प्रमोद, विनोद आएंगे, आप यहाँ से ओद निकालोगे और समझ जाओगे कि अगर कपड़े ओद हैं तो उसको आनंद नहीं मिलेगा। तो उसको आप ऐसे आसानी से याद कर सकते हैं। तो ये जो ट्रिक है वो थोड़ा यूनिक टाइप का है, लेकिन अगर आप ऐसे याद कर लेते हैं तो एग्जाम में आप काफ़ी हद तक क्वेश्चन को सही करके ही आएंगे। देखिए अगला है आश्चर्य। आश्चर्य का मतलब हम लोग जानते हैं कि विस्मय होता है, आश्चर्यचकित होता है। तो यहाँ पे देखिए पहला है विस्मय। विस्मय माने क्या? वो भी आश्चर्य होता है। अचंभा, एक अचंभा देखा रे भाई, तो अचंभा भी क्या है? आश्चर्य की पर्यायवाची है। देखिए अचरज भी उसी से मिलता जुलता है, हैरानी भी उसी से मिलता जुलता है। किसी आश्चर्य को देखते हैं तभी हैरानी होती है। ताज्जुब, जब हम किसी ऐसे बंदे को देखते हैं जिस जो चीज़ें हम एक्सपेक्ट नहीं करते हैं तो वहीं पे हम लोग ताज्जुब करते हैं। तो ये सब जो विस्मय, अचंभा, अचरज, हैरानी, ताज्जुब, ये सब मिलते जुलते वर्ड हैं, ये सारे आश्चर्य के पर्यायवाची हैं, तो आप इसको आसानी से समझ सकते हैं। और ये वर्ड आप अपने लाइफ में सुनते भी हैं, तो इसमें आपको कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। अगला देखते हैं, अगला देखिए आंसू। अब आंसू की पर्यायवाची क्या है? पहला है अश्रु, तो अश्रु आंसू से मिलता जुलता है, तो इसको आप समझ सकते हैं। अगला है नेत्र नीर। अब मैं आपको बता दूं एक चीज़, देखिए नेत्र, नेत्र माने आंखों से जो पानी निकलता है उसी को हम आंसू बोलते हैं। अब अगर क्या करना है, अब अगर हम नेत्र के पर्यायवाची के जस्ट बाद पानी लिख दें तो वो समझ जाइए आप आंसू है। यहाँ पे देखिए नेत्र नीर, नेत्र माने क्या होता है? आँख, नीर माने क्या? पानी। तो ने, नेत्र से निकलने वाले पानी को भी क्या बोलते हैं? आंसू। अगला है नयन जल, नयन माने क्या? आँख, जल माने क्या? जल, नयनों से निकलने वाले जल को भी क्या बोलते हैं? आंसू। अगला है नेत्र बार, नेत्र माने क्या होता है? आंख, वार माने क्या होता है? जल। तो नेत्र से निकलने वाले जल को भी क्या बोलते हैं? आंसू बोलते हैं। अगला है नयन नीर, नयन माने क्या? नयन माने आंख, नीर माने क्या? जल। तो नयनों से निकलने वाले नीर को भी क्या बोलते हैं? आंसू। तो यहाँ पे आपको कुछ भी बताने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि सभी में नेत्र के पर्यायवाची में जल की पर्यायवाची को जोड़ दिया गया है। तो ये नेत्र नीर, नयन नीर, नेत्रवार, नयन नीर, ये सारे के सारे क्या हैं? आंसू की पर्यायवाची। चलते हैं अगला पर्यायवाची देखते हैं। तो अगला है आलोचना। अब आलोचना मतलब क्या होता है? तो आलोचना का मतलब होता है बुराई। किसी भी इंसान की अगर हम बुराई करते हैं तो उसी को बोलते हैं आलोचना। अब देखिए इसके पर्यायवाची को आप कैसे याद रखेंगे? तो पहला देखिए समालोचना। समालोचना की आलोचना से मिलता जुलता वर्ड है, तो ये आप आसानी से समझ सकते हैं। अगला है समीक्षा। समीक्षा माने कि अगर दो चार लोग, मान लीजिए किसी बंदे का अगर इंटरव्यू लिया गया और इंटरव्यू लेने के बाद अगर वो बंदा बाहर निकल जाता है, तो जब वो बाहर निकलता है तो जो लोग इंटरव्यूअर हैं, जिन्होंने इंटरव्यू लिया है, तो बैठ के आपस में समीक्षा करते हैं। समीक्षा में क्या होती है, उस बंदे की जो बुराई होती है उसको भी कही जाती है। तो इस प्रकार समीक्षा में क्या होती है, उस बंदे की बुराई की जाती है, तो समीक्षा भी क्या आलोचना के पर्यायवाची। अगला टिप्पणी। किसी बंदे पर टिप्पणी करना, तो वो बंदे की आलोचना करने के बराबर है। टिप्पणी माने क्या, कुछ बोल देना उसके बारे में, तो वो भी एक प्रकार की क्या होती है, आलोचना होती है। अगला है नुक्ताचीनी। नुक्ताचीनी माने क्या, बुराई करना। तो अगर किसी बंदे की बुराई की जा रही है तो वो भी क्या है, एक प्रकार की आलोचना है। तो इस प्रकार समो-, समालोचना, समीक्षा, टिप्पणी, नुक्ताचीनी, ये सारे के सारे क्या आलोचना की पर्यायवाची है। देखिए अगला है इंद्र। अब इंद्र का पर्यायवाची होता है महेंद्र, सुरेंद्र, सुरेश, देवराज, माधव, मधवा, पाक शासन, पुरंदर। इसको आप कैसे याद रखेंगे, तो यहाँ पे देखिए आ रहा है इंद्र। अब इसका जो पहला पर्यायवाची महेंद्र में देखिए आ रहा है महाइंद्र, महेंद्र, इसमें भी इंद्र आ रहा है, सुरेंद्र, इसमें भी इंद्र आ रहा है। तो ये दोनों आप आसानी से याद कर लेंगे। देखिए अगला है पुरंदर, देखिए इसमें आ रहा है इंदर, यहाँ पे इंद्र आ रहा है, तो इसको आप आसानी से याद कर लेंगे। देखिए अगला है सुरेश। अब यहाँ पे देखिए आ रहा है सुर। हम लोग जानते हैं सुर का मतलब होता है देव, असुर का मतलब होता है दानव। इंद्र क्या है, इंद्र राजा होते हैं किसके, देवताओं के। तो देवताओं के राजा हैं। तो यहाँ पे देखिए सुर, सुर माने होता है देवता, तो देवता के राजा कौन, तो इंद्र। तो आप इसको ऐसे याद कर पाएंगे। अगला है देवराज। देवराज माने क्या, देवताओं के राज, तो वो कौन होते हैं, इंद्र होते हैं। अगला है मधवा। अब देखिए मधवा में आ रहा है मेधवा। मेधवा माने क्या, मेधावी। देखिए यहाँ पे अगर माँ में मात्रा चढ़ा दें तो ये हो जाएगा मेधावी। मेधावी और मेधावी माने क्या, अव्वल माने क्या, प्रथम स्थान। तो प्रथम मेधावी कौन, जो इंद्र होते हैं वो देवताओं में क्या होते हैं, सबसे मेधावी होते हैं, श्रेष्ठ होते हैं। अगला है पाक शासन। तो पाक माने होता है पवित्र शासन, माने क्या, शासन करने वाला। जो बं-, बंदा पवित्र चीज़ों पे शासन करे उसको बोलते हैं क्या, इंद्र। वो पाक शासन कौन है, तो वो इंद्र है। अगला है पुरंदर, जिसको मैं आपको बता ही दिया हूँ। तो इस प्रकार इस वीडियो में हम लोगों ने लगभग बारह पर्यायवाची शब्दों को पढ़ा। मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बाकी अगर आप पर्यायवाची शब्दों का पार्ट फर्स्ट, पार्ट और थर्ड देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और अगर आप हिंदी या कोई अन्य वीडियो, रस, अलंकार, समास, विग्रह, कुछ भी अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद।